प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड के द्वारा group two sub group four यानी कि सहायक संपरीक्षक, कनिष्ठ सहायक, डाटा एंट्री ऑपरेटर और अन्य पदों की जो भर्ती परीक्षा 2020 हुई थी उसका मॉडल आंसर यानी कि आंसर शीट जारी कर दिया गया है। तो इसी के बारे में इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी दूंगा कि आप अपना आंसर शीट कैसे देख पाएंगे। साथ में यदि आपके आंसर शीट में कोई भी गलती किया हुआ है, कोई भी प्रश्न यदि गलत दिया हुआ है या फिर किसी प्रश्न का कोई गलत उत्तर दे दिया है और आपने सही उत्तर दिया हुआ है लेकिन आपके मार्क्स को कम कर दिया है, तो इसके लिए ऑब्जेक्शन आप कैसे ऐड कर पाएंगे, तो इस वीडियो में इसी के बारे में कंप्लीट जानकारी दूंगा। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करके रखें ताकि जितने भी वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक लिंक दिया हुआ है, उस लिंक पर क्लिक करके आप आसानी से इस पेज पर आ जाएंगे। इस पेज पर आने के बाद आपको नीचे आकर के यहाँ से अपना लैंग्वेज सेलेक्ट करना होगा। मैं इंग्लिश सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस दिखेगा। आपको लेटेस्ट अपडेट्स के अंतर्गत यहाँ पर मिल जाएगी दूसरी लिंक जो दिखाई दे रही है, online question answer objections group two sub group four सहायक संपरीक्षक, कनिष्ठ सहायक data entry operator and other post recruitment test 2020। अब आपको इस लिंक पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है group two sub group zero four view answer book, नीचे दिया हुआ है roll number to be entered completely, roll number should not contain any space. यहाँ पर आपको रोल नंबर फिल करना होगा। इसके नीचे यहाँ से कैलेंडर जो दिया हुआ है इस पर क्लिक करके अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना होगा। इसके बगल में यहाँ से अपने एग्जाम की तारीख को सेलेक्ट करना होगा जो कैलेंडर दिया हुआ है इस पर क्लिक करके, और इसके नीचे सेलेक्ट शिफ्ट पर क्लिक करके यहाँ से अपना शिफ्ट सेलेक्ट करना होगा एग्जाम का। इसके बगल में जो भी कैप्चा दिखाई दे रहा है उस कैप्चे को सेम टू सेम यहाँ पर फिल करना होगा। इसके बाद सबमिट पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, कैंडिडेट का नाम, कैंडिडेट का रोल नंबर और पोस्ट नेम, एग्जाम डेट और टाइम यहाँ पर दिया रहेगा। इसके नीचे निर्देश दिया हुआ है, प्रश्न पत्र व्यू में सही विकल्प को हरे रंग में चिन्हांकित किया गया है। दूसरा है प्रश्न संख्या स्थान में उस प्रश्न संख्या को दर्ज करें जिसके सामने आपत्ति दर्ज की जाएगी। तीसरा यहाँ पर दिया हुआ है आपत्ति स्थान में एक प्रश्न के सामने आपत्ति दर्ज करें। इसके बाद स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे। नीचे यहाँ पर दिया हुआ है अतिरिक्त आपत्तियां दर्ज करने के लिए जोड़ें यानी कि एड बटन पर क्लिक करें। पांचवा दिया हुआ है आपत्तियां केवल प्रश्नों और उनके विकल्पों के सामने ही दर्ज की जा सकती हैं। छठवां नंबर दिया हुआ है दर्ज किए जाने के बाद आपत्तियों को बाद में संपादित नहीं किया जा सकता है। सातवां है प्रत्येक आपत्ति के साथ आपको दस्तावेजी प्रमाण अपलोड करना है। प्रमाण को अपलोड करने में विफल रहने पर आपकी आपत्ति स्वीकार नहीं की जाएगी। आठवां दिया हुआ है, एक बार दर्ज किए जाने के बाद नई आपत्तियों को बाद में नहीं जोड़ा जा सकता है। नौवां दिया गया है कि अपने रिकॉर्ड के लिए आप स्क्रीन पर राइट क्लिक का उपयोग करके इस पृष्ठ का स्क्रीनशॉट या फिर प्रिंट आउट ले सकते हैं। इसके बाद आपके सामने यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है click here to view attempted question paper, यानी कि क्वेश्चन पेपर हल किए हुए देखने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। अगर आपको ऑब्जेक्शन ऐड करना होगा तो यहीं से ऑब्जेक्शन ऐड कर पाएंगे। ऐड ऑब्जेक्शन पर क्लिक करके इसको मैं लास्ट में बताऊंगा कि आप अपने आंसर बुक में कैसे ऑब्जेक्शन ऐड कर पाएंगे। अब हम यहाँ से आपको अटेम्प्टेड क्वेश्चन पेपर दिखाते हैं, इसीलिए click here to view attempted question paper पर क्लिक कर लेते हैं। इसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का आपका आंसर बुक ओपन हो जाएगा। यहाँ पर ऊपर लिखा हुआ है सेव एंड प्रिंट, यहाँ पर क्लिक करके अपने आंसर बुक को सेव या फिर प्रिंट कर सकते हैं। इसके नीचे आपका roll number, registration number, name, exam shift, exam date, time और पोस्ट नेम यहाँ पर दिया रहेगा, जिसको मैंने ब्लर कर दिया है। इधर आपका रजिस्टर्ड फोटो रहेगा, इसको भी मैंने हाइड कर दिया है। इसके नीचे पार्ट ए दिया हुआ है, यानी कि पार्ट ए में जितने भी क्वेश्चन थे इसके नीचे दिए जाएंगे। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एक है जो लिखा हुआ है, एक आयताकार उद्यान का परिमाप 40 मीटर है जिसकी लंबाई इसकी चौड़ाई से 4 मीटर अधिक है, इसका क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर इसका सही आंसर ए दिया हुआ है, यहाँ पर छियानवे मीटर स्क्वायर यहाँ पर करेक्ट आंसर और चूजेन ऑप्शन दिया हुआ है। नीचे दूसरा प्रश्न यहाँ पर दिया हुआ है, समांतर श्रेणी दो सात बारह सत्रह और खाली स्थान दिया हुआ है कि बीस पदों का योगफल ज्ञात कीजिए। यहाँ पर सही उत्तर दिया हुआ है नौ सौ नब्बे और चूजेन ऑप्शन भी नौ सौ नब्बे ही है, यानी कि इसका आंसर सही है। नीचे पार्ट बी के प्रश्न आ गए हैं। प्रश्न नंबर एक दिया हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सा संगठन का एक उदाहरण है। यहाँ पर दिया हुआ है ऑल ऑफ these, यानी कि उपरोक्त सभी। ये प्रश्नों को मैं दिखाऊंगा तो वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसीलिए मैं यहीं तक बताता हूँ। इसके बाद आपको ये बताता हूँ कि आप ऑब्जेक्शन ऐड कैसे कर पाएंगे अपने आंसर शीट में। अगर आप चाहते हैं कि मैं का आंसर शीट दिखाऊं आपको कि मतलब इसमें कौन-कौन से प्रश्न आए थे और इसका सही उत्तर क्या होगा, तो नीचे कमेंट करिए। कमेंट के आधार पर मैं इस पार्ट बी का वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा। अपने आंसर बुक में ऑब्जेक्शन ऐड करने के लिए आपको यहाँ से बैक आना होगा। बैक आने के बाद यहाँ से आपको सेक्शन नेम में सेलेक्ट सेक्शन पर क्लिक करके यहाँ से सेक्शन सेलेक्ट करना होगा, पार्ट ए या फिर पार्ट बी, जिसमें आप ऑब्जेक्शन ऐड करेंगे। जैसे कि मैं यहाँ से पार्ट ए सेलेक्ट कर लेता हूँ, इधर क्वेश्चन नंबर इंटर करेंगे। इसके बाद यहाँ से कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट कैटेगरी पर क्लिक करके तो हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर कई कैटेगरी दिया हुआ है, जैसे wrong question, wrong answer, multiple correct answer या अदर्स। तो हम यहाँ पर रॉन्ग क्वेश्चन सेलेक्ट कर लेते हैं। इधर ऑब्जेक्शन ऐड करेंगे और अगर अगले प्रश्न में ऑब्जेक्शन ऐड करना होगा तो ऐड ऑब्जेक्शन पर क्लिक करके यहाँ से सेलेक्ट सेक्शन सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे मैं पार्ट बी सेलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फिल करेंगे। इसके बाद यहाँ से सेलेक्ट कैटेगरी कर लेंगे। जैसे मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ रॉन्ग आंसर और इधर ऑब्जेक्शन फिल कर देंगे। और भी ऑब्जेक्शन ऐड करने के लिए आपको ऐड ऑब्जेक्शन पर क्लिक करना होगा। इसके बाद इसी तरह से आपको सेलेक्ट करके यहाँ पर सभी फिल कर देना होगा और सेव पर क्लिक कर देना होगा। अगर आप चाहते हैं इनमें से किसी को डिलीट करना तो डिलीट बटन पर क्लिक करके इसको डिलीट भी कर सकते हैं किसी को जो भी धोखे से गलत ऐड हो गया है तो। इसके बाद आपको सेव कर देना होगा और सेव करने के बाद आपको पेमेंट भी करना होगा। मैं इसमें सेव नहीं करता हूं, ना तो पेमेंट भुगतान करूंगा, क्योंकि मुझे इसमें कोई भी ऑब्जेक्शन ऐड नहीं करना। मैं ऑब्जेक्शन ऐड करने का तरीका आपको दिखा दिया कि आप अपने आंसर बुक में किस प्रकार से ऑब्जेक्शन ऐड कर पाएंगे। आई होप कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करके रखें, ताकि जितने भी वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। Thanks for watching this video.